नमस्कार, इस वीडियो में हम बात करेंगे UPSC PET के बारे में, जैसा कि आप सभी जानते हैं, UPSC के अडियल रवेये के चलते इलाकों चात्रों का जो भविश है, वो खत्र में पढ़ गया है, और वे सभी चात्र चिंतित और परिशान हैं, लगादार आयो के कार्याले पर पस्तिती दर्ज करवा रहे हैं, आयो के समक्ष अपनी मांगे रखी जा रही है, और अध्यक्ष से भी मुलाकात करके ग्यापन सोपे गए हैं, साथ ही जिन चात्रों ने वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करे तो आज की तारिक में जो भी चात्रों ने अध्यक्ष के समक्ष अपनी तमाम परिश्यानी को रखा, लाखो चात्रों का भवश्य आने वाले एक साल के लिए अंदकार में ना चला जाए, इसको ध्यान में रखते हुए आविदन की तारिकों को बढ़वाने के लिए मांग पढ़ सकता है, इसलिए आयोग दस दिन के लिए तारिक बढ़ा दे, इसकी ही मांग की गई है, हालंकि चैर्मेन ने इसको लेकर कोई ठोस आश्रासन तो नहीं दिया है, तारिक बढ़ेगी, लेकिन छात्रों लगातर मांग करते रहें, जब तक तारिक नहीं बढ़ जाती, तब तक वह अपनी मांगों पर ढटे रहें, बाकी जैसे ही कोई सूचना मिलती है, आप सभी को सबसे पहले दे दी चाहेगी, हजारों चात्र वीडियो को देखते हैं, चैनल को सस्क्राइब चरू करें, आपके हां की आवाज यही से उठाई जा रही है, धन्यवाद.